हिल्डेब्रेंड इस Also को समझने से पहले हमें solubility parameter समझने पढ़ेंगे कि यह क्या होते है ठीक देखो parameter of solubility हमारे वह parameter होते हैं जिसपे अगर कोई भी liquid पास हो जाता है तो वह liquid एक्ट कर सकता है solvent की तरह है ठीक है तो parameter of solubility for a liquid to act as solvent ठीक है तो अब हम समझते हैं कि हिल्टेब्रेंट solubility parameter किस तरह एक्ट करता है ठीक है तो पहले हम समझते हैं कि enthalpy of vaporization क्या होती है क्योंकि हमें पहले यह समझना जरूरी है जब ही हम इस चीज़ को समझ सकते हैं ठीक है तो चीज़ मेरे पास कोई भी liquid है कोई बिलिकूड है और मैं क्या करता हूं इस liquid को heat प्रॉवाइड करता हूं ठीक तो लिक्विट बॉ Record होना चलो होगा ठीक है और हुर मैंने heat ज़्यादा provide करी ठीक है तो क्या होगा फिर यह liquid वेपर फेस में convert हो जाएगा ठीक है liquid से gas में convert हो जाएगा ठीक है तो जतनी amount of heat जतनी amount of heat मुझे देनी पड़ेगी इस liquid को gas में convert करने के लिए उसको क्या कहते हैं हम heat of vaporization ठीक है amount of energy added to a liquid to transform it into a gas ठीक है उसको करते हैं हम Enthalpy of Vaporization और इसको हम किस तरह रिप्रेजेट करते हैं इसको हम डेल्टा-एच से रिप्रेजेंट करते हैं ठीक है अगर हमें Enthalpy of Vaporization पता चल गई तो हम cohesive energy density निकाल सकते हैं ठीक है अब cohesive energy density क्या होती है देखो ये होती ही हमारी amount of energy to remove unit volume of molecular species to infinite separation इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि ये वो cohesive energy density हमारी वो energy होती है जो हम देते हैं किसी भी liquid को जिससे की देखो liquid जो particle होते हैं वो दूसरे particle के साथ इस तरीके से bond बना के रखते हैं आपस में ये liquid के particles हैं ठीक तो जो energy में इस particle को दूँगा जिससे ये particle अपने liquid भाई पर चला जाए ठीक है उसको कहते हैं cohesive energy density ठीक है तो cohesive energy density क्या हुई amount of energy to remove unit volume of molecular species to infinite separation ठीक है तो इसका formula क्या होता है इसका formula होता है हमारा cohesive energy density को हम स्मॉल से देनोट करते हैं इसका formula होता है हमारा delta H minus RT upon V ठीक है delta H क्या है enthalpy of vaporization जो हमें उपर मिली R क्या है हमारा gas constant T क्या है temperature V क्या है molar volume ठीक है जब आपको cohesive energy density clear हो गई तब आप hill different solubility parameter आसानी से समझ सकते हो ठीक है तो देखो जितनी energy जितनी energy हमें देनी पड़ेगी जिससे कि जो particle होगा liquid का ठीक है जो liquid particle होंगे वो infinite separation पर चले जाएं ठीक है जतनी हमें energy देनी पड़ती है क्या यह estimate provide कर सकता है कि हम उसको इतनी ही energy देंगे जितनी कि इसमें dispersion forces जो होते हैं ठीक है dispersion forces dispersion forces हमारे वो forces होते हैं जिनसे यह particle आपस में जुड़े होते हैं bond बना के रखते हैं ठीक है तो हमें जो energy देंगे हम वो ही energy देंगे जो बरावर होगी dispersion forces के ठीक है तो इसको देखते होए इसको देखते होए कहा कि जो cohesive energy density का formula होता है ठीक है अगर आप इसकी under root लो cohesive energy density इसक under root लो ठीक है तो वो हमें estimate provide कर सकता है क्या interaction ठीक है तो hildebrand solubriti parameter provide करता है estimate of degree of interaction between material particularly for non-polar material ठीक है कि दो non-polar material किस तरीके से आपस में interact करेंगे उसका estimate provide करता है ठीक है इसको denote करते हम delta से ठीक है अब देखो जो cohesive energy density का formula था इसको अगर हम under root ले ले लेते हैं तो वो same वही formula है ठीक है वही same formula है बस उसका under root ले लिया है आपे ठीक है तो अब देखो इसमें जो delta H होगा वो हमारा heat of vaporization होगा delta H हमारा heat of vaporization होगा जो हमने उपर पड़ा R होगा वो हमारा gas constant T temperature और V molar volume ठीक है अब आपको यह यहाद रखना है जो hildebrand solubility parameter होता है हमारा यह केवल non polar और slightly polar solvents के लिए ही होता है ठीक है polar के लिए नहीं होता है यह केवल non polar और slightly polar solvents के लिए ही होता है ठीक है आप चाहें तो उसका screenshot भी ले सकते हैं